आपने कहा है कि मेव समाज के लोगों को मैं अपने घर में अंदर प्रवेश नहीं देता और ना ही मैं उनके पास वोट मांगने जाता। क्या ये किस तरीके की राजनीति है?
राजनीति नहीं है, ये मेरा स्पष्ट मत है। जैसा हम देख रहे हैं अलवर शहर और अलवर ज़िला, इसमें अपराधों की अगर हम फहरिस्त को देखें, अपराधों की सूची को देखें तो मेव समाज के लोग उसमें अधिकतम हैं। बड़े से बड़ा अपराध, चाहे वो टटलू काटने का हो, लव जिहाद का हो, हिंदू समाज की बहन बेटियों को बहला फुसला कर गलत तरीके से आईडी बनाकर, फेसबुक आईडी आजकल हिंदू नामों से बना रहे हैं लड़के, और लड़कियों से फेसबुक पे चैट करके फिर उन लड़कियों को अपने जाल में फंसा कर उनको ले जाकर उनसे गलत तरीके से शादी विवाह करके इस तरह उनका जीवन बर्बाद करने का काम कर रहे हैं, टटलू काटने का काम कर रहे हैं। हिंदू समाज के लोगों की गाड़ियों में माल भर के ले जाते हैं, उसको बेच के आ जाते हैं, उसके बाद उनके पीछे पीछे पुलिस भागती रहती है। जितनी भी प्रकार के अपराध हैं उन अपराधों में ये समाज दिख रहा है। आज जो मैंने कहा है मैं इनके वोट मांगने नहीं जाता हूँ, मुझे ये भी पता है कि ये लोग यहाँ वोट देते भी नहीं है, एक बात। दूसरी बात, इनके वोट अगर मैं माँगता हूँ तो बदले में मुझे इनके जो अपराधी कृत्य हैं उनसे बचाने के लिए इनकी मांग पर इनकी मदद करना मेरी मजबूरी भी हो सकती है। मैं ऐसा करना नहीं चाहता कि इन अपराधियों को किसी भी प्रकार के अपराधों से बचाने के लिए मैं इनकी सहायता करूँ, इसलिए मैं स्वयं को इनसे दूर रखता हूँ। चुनाव में भी मैं इनके वोटों की ना अपेक्षा करता हूँ ना मांगने जाता हूँ।
या मेव समाज पूरा अपराधी है, किस तरीके से क्या मानते हैं?
नहीं, मैं ये नहीं कहता पूरा समाज अपराधी है, मैं ये नहीं कहता कि साहब सारे मेव अपराधी हैं, लेकिन जितने जितने अपराध होते हैं उनमें मेव समाज के लोग अधिकतम निकलते हैं। तो मेरा कहना है कि जिस तरह से इन्होंने आज ये मुख्य धारा को छोड़ के अपराधों की एक लाइन पकड़ी है, अपना व्यवसाय बना लिया है, ऐसे बहुत सारे सफ़ेद पोश मैं आपको बता दूं अलवर शहर और अलवर के आसपास जिनके पास दो नए पैसे का व्यवसाय नहीं है, नेतागिरी टाइप का काम करते हैं, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लिए घूमते हैं, घरों में एसी लगा रखे हैं, बिजली चोरी करते हैं, इसके अलावा लोगों से किस तरह से धन ऐंठने का काम करते हैं वो तो मैं आगे और भी खुलासा करूंगा जब बात आगे बढ़ेगी। लेकिन मेरा ये कहना है कि इन लोगों की पहले जांच की जाए, पुलिस जांच करे कि जो लोग आज मेव समाज के नाम पे नेतागिरी भी कर रहे हैं वो लोग क्या व्यापार व्यवसाय कर रहे हैं। व्यापार व्यवसाय कुछ नहीं है, फिर उसके बाद बिल्कुल सफ़ेद पोश रहना, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चलाना, आराम ऐश की ज़िंदगी जीना, ये सब हिंदू समाज के लोगों से जो गलत तरीके से ऐंठा हुआ धन है, गलत तरीके के कामों से कमाया हुआ धन है, ये उससे चल रहा है। इसलिए मैं तो इन लोगों से बिल्कुल बराबर की दूरी बनाकर चलता हूँ।
ये कहेंगे मुस्लिम समाज की लड़कियाँ हिंदुओं से शादी नहीं करती हैं, जबकि हिंदू लड़कियाँ ज़्यादातर शादी मुस्लिम समाज के लोगों से कर लेती हैं। क्या वजह?
ये तो प्रमाणित है भाई, जो एक अनपढ़ लड़की मुस्लिम समाज की है उसको तो ये पता है अपने धर्म के मुताबिक कि हिंदू समाज के लड़के से ना प्यार करना है ना शादी करनी है। और हमारे हिंदू समाज की मोस्ट टैलेंटेड, मोस्ट इंटेलेक्चुअल, बहुत पढ़ी लिखी लड़की वो ऐसी धर्मनिरपेक्ष हो जाती है कि वो आराम से मेव के साथ, चाहे वो फेक आईडी के आधार पर उससे संबंध हो जाते हैं या कैसे भी है, पूरी जांच की पड़ताल किए बिना मेव समाज के लोगों के साथ शादियां कर करके ऐसे शान से जा रही हैं। और उसके बाद जब साल दो साल में जो अपनी आदत और अपनी फितरत के मुताबिक करते हैं और जो कुछ होता है उसके बाद जब साल छः महीने में उसका उस घर से निकासा होता है, वहाँ से निकाल दी जाती है, तब उसको ये याद आता है कि मैं हिंदू समाज की हूँ। और ऐसे वक्त में वक्त में फिर वो लड़कियाँ हम लोगों के पास, मेरे जैसे लोगों के पास, राजनीतिक लोगों के पास मदद मांगने के लिए जाती हैं। तो मैं तो हर अभिभावक से ये निवेदन करना चाहता हूँ कि अपने बच्चों को सतर्क करें। ये जो मेव समाज के, ये जो ख़राब मानसिकता के लड़के हिंदू लड़कों के साथ दोस्ती करके उनको घर, उनके घरों में घुसते हैं और उनके घरों में उनकी बहन बेटियों की तरफ ताकते हैं, ये लोग मित्र बनकर, भाई बनकर घुसते हैं और फिर उसके बाद क्या बनकर निकलते हैं ये सबको पता है। इसलिए इनसे उचित दूरी बनाकर रखें। यहाँ जिस तरह की मानसिकता से काम हो रहा है, मुझे लगता है ये लव जिहाद के लिए कोई विशेष पैकेज आए हुए हैं इनके पास, उस पैकेज के तहत काम कर रहे हैं।
हम्म, वोट की बात करें तो क्या वोट आप भविष्य में भी इनका नहीं चाहिए, आपको ही नहीं चाहिए या पार्टी को भी नहीं चाहिए?
देखिए मित्र, मैं एक बात कहता हूँ, मैं राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का एक स्वयंसेवक हूँ। पथ का अंतिम लक्ष्य नहीं है सिंहासन चढ़ते जाना। केवल राजनीति वोट के लिए नहीं करनी है, राजनीति हमको करनी है अलवर के विकास के लिए, अपने राष्ट्रवाद के लिए। हम लोग उस राजनीति को नहीं कर रहे कि कुछ भी हो हमको राजनीति में बने रहना है, हमको राष्ट्रवाद के लिए राजनीति में रहना है, हमको उन लोगों के लिए जो सज्जन और अच्छे लोग हैं उनके लिए रहना है, अलवर के विकास के लिए रहना है। वोट मैं जीवन भर जब तक इस राजनीति में हूँ, सक्रिय राजनीति में, मैं वोट मांगने की अपेक्षा भी नहीं करता, मैं उम्मीद भी नहीं करता कि मुझे वोट देंगे, क्यों मैं मांगता ही नहीं हूँ तो हूँ तो देगा ही कौन मुझे।
तो केवल मुस्लिम समाज ही नहीं देगा या और कोई समाज?
मैं तो मेव समाज की बात कर रहा हूँ, मुस्लिम समाज की भी नहीं, केवल मेव समाज की बात कर रहा हूँ। मेव समाज यहाँ खराब मानसिकता के साथ एकजुट होकर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में मतदान नहीं करने का संकल्प भी लेता है। और अगर वोट देना भी चाहे तो मैं तो कहता हूँ, हाथ जोड़कर कहता हूँ, मत दो मुझे वोट, क्योंकि फिर अगर किसी भी तरह के अपराधों में शामिल होंगे तो फिर मेरे पास आएंगे, भाई साहब मदद करो कि हमने आपको वोट दिया है। जब वो पेटियाँ उनके क्षेत्रों से खाली आती है तो मेरे पास कहने को है कि ना मैंने आपका वोट मांगा ना आपने दिया, फिर किस बात की मदद मैं करूँ। और उन पीड़ित लोगों के खिलाफ जिनको ये प्रताड़ित करके उनके ज़मीनों पर कब्जे कर रहे हैं, उनसे दूसरी तरह के लूट मार कर रहे हैं, इसके अलावा बहन बेटियों को ताक रहे हैं, ऐसे लोगों के खिलाफ है, इन लोगों की मदद मैं क्यों करूँगा।